आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है डिफाइन प्रिंसिपल focus. तो यार देखो, इसको समझते हैं। अगर मेरे पास कोई भी एक लेंस ले लो या कोई भी मिरर ले लो, कुछ भी, अगर मैं यहाँ पे कुछ LIGHT RAYS भेज रहा हूँ, कैसी? पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। ध्यान रखेंगे LIGHT RAYS कैसी जा रही है यहाँ पे, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अगर इससे पैरेलल मैंने LIGHT RAYS को भेजा और ये LIGHT RAYS कन्वर्ज होने की कोशिश करते हैं, तो ये जिस पॉइंट पे मीट करेंगे ना, इस पॉइंट को बोलते हैं क्या? प्रिंसिपल focus, ठीक है। सेम चीज़ अगर मैं मिरर्स के लिए बनाऊं तो मिरर्स में भी अगर ऐसे अब मैं स्ट्रेट लाइंस बना रहा हूँ, एग्जांपल मैंने कॉन्केव मिरर लिया हुआ है, तो जहाँ पे ये सारी LIGHT RAYS फाइनली मीट करने की कोशिश करेंगी कन्वर्ज होने के बाद, तो ये पॉइंट क्या कहलाएगा? प्रिंसिपल focus, ठीक है। और अगर मैं इसका उल्टा एक ऐसा, अ, सब्सटेंस ले लूँ जो LIGHT को डाइवर्ज करता है, जैसे कि एक कॉन्केव लेंस, तो देखो इसमें अगर मैंने सेम LIGHT RAYS को इंसिडेंट करवाया तो LIGHT RAYS जो है यहाँ से डाइवर्ज हो जाते हैं, पर डाइवर्ज भी होते हैं तो ऐसा लगता है कि अगर ये पीछे एक्सटेंड किया जाए तो ये किसी एक पॉइंट पे मीट कर जाते हैं, और ये पॉइंट इसमें कहलाता है प्रिंसिपल focus. और अगर मैं यही सेम चीज़ इसके ऊपर अप्लाई करूँ, ध्यान रखना मैंने इसमें ये चीज़ शो नहीं करी, बट ठीक है आप लोगों से समझाना चाहता था डेफिनेशन। इसका पॉलिश सरफेस हो गया ये। अगर मैंने यहाँ पे कोई LIGHT ray parallel to principal axis भेज दी तो ये LIGHT RAYS जो है डाइवर्ज हो जाते हैं, लेकिन अगर फिर से पीछे एक्सटेंड किया जाए तो ऐसा अपीयर होता है किसी एक पॉइंट पे मिल रहे हैं, और ये जो पॉइंट होता है ये इसका प्रिंसिपल focus कहलाता है। तो आप समझ आ गया होगा, पैरेलल रे लेके आओ, अगर वो किसी एक पॉइंट पे मीट कर रही हैं या अपीयर कर रही हैं किसी एक पॉइंट पे मीट करना, तो वो पॉइंट क्या कहलाएगा? प्रिंसिपल focus, राइट। तो आप डिफाइन कर सकते हैं principal focus is a point on the principal axis. ये पॉइंट हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही होता है, ठीक है। Principal axis where all rays, uh, parallel to principal axis tend to tend to converge or appear to be diverging from is, बस ठीक है। तो बेसिकली प्रिंसिपल focus एक ऐसा पॉइंट हो गया प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जहां पे सारी रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं या तो वो टेंड टू कन्वर्ज करती हैं, जैसे हमने ऊपर वाले केस में देखा था LIGHT रे यहाँ पे कन्वर्ज करने की कोशिश करी है, हो सकता है हमने बीच में कुछ और कर दिया हो, लेकिन जब भी हम LIGHT RAYS यहाँ पे करते हैं तो यहाँ पे टेंड करती है कन्वर्ज करने के लिए, और appear to diverge, appear to be diverging from, मतलब अपीयर होता है कि वो इस पॉइंट से डाइवर्ज हो रही हूँ, ऐसा नहीं लगता यहाँ से LIGHT RAYS शुरू हुई थी, यहाँ से LIGHT RAYS शुरू हुई थी। तो आई होप ये क्वेश्चन सबको समझ में भी आ गया होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।